आज हम अपने किचन में बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला garam masala, homemade garam masala. तो चलिए देखते हैं रेसिपी।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबको अपने चैनल Nilu's Creativities में।
तो गरम मसाले के लिए हमें जो Ingredients लेना है वो इस तरीके से है, देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच सौंफ और आधा चम्मच लिया है मेथी दाना और इसके साथ ही हम लेंगे डेढ़ चम्मच साबुत धनिया और डेढ़ चम्मच जीरा और इसके साथ ही हम यहाँ लेंगे दालचीनी। दालचीनी की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है और यहाँ पर है बड़ी इलायची, बड़ी इलायची की भी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है। और साथ ही हम लेंगे काली मिर्च, छोटी इलायची और लौंग और साथ में थोड़ी सी जावित्री ली है मैंने। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे ये तुलसी का पत्ता है, इसे मैंने दो दिन तक धूप में अच्छे से सुखा लिया है ताकि इसकी सारी नमी ख़त्म हो जाए। और हम अब इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा पेन गर्म हो चुका है। तो इसमें मैं सबसे पहले डालूँगी बड़ी इलायची। बड़ी इलायची को डालने से पहले आप थोड़ा सा उसे कूट लें, जस्ट बस वो टूट जाए, नहीं तो उसमें गैस भर जाता है गर्म होने पर। तो इसलिए हम थोड़ा सा उसे फोड़ लेंगे बस। और साथ में दालचीनी को भी ऐड करते हुए पहले एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। जब दालचीनी और बड़ी इलायची थोड़ा गर्म हो जाए तब हम इसमें बाकी के मसाले भी ऐड करेंगे। तो अब हम यहाँ पे सारी चीज़ों को ऐड कर देते हैं एक साथ। इसमें हमें जीरा, धनिया, इन सारी चीज़ों को भी बहुत ज़्यादा नहीं भूनना होता है। ये मसाला इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कि आप इसे एक बार बनाकर घर में तीन से चार महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और इसे आप किसी भी तरीके की सब्जी में, किसी भी तरीके के इसमें आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका फ्लेवर इतना ज़्यादा अच्छा होता है कि अगर आप एक बार ये घर में बनाएंगे ना तो आपको बस खुद का बनाया हुआ गरम मसाला ही पसंद आएगा, मार्केट वाली भी पसंद नहीं आएगी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट तक भूनने के बाद जब ये हल्का मसाला बस गर्म हो जाए थोड़ा सा, तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी का पत्ता जो हमने सुखा कर लिया है। तुलसी का पत्ता अच्छ ये ज़रूरी है कि आप अच्छे से सुखा के ले, कि उसमें थोड़ी सी भी नमी नहीं रहे, क्योंकि अगर उसमें नमी रह जाएगी तो हमारे मसाले ख़राब हो सकते हैं। और अगर आप चाहें तो तुलसी के पत्ते को स्किप भी कर सकते हैं, बट डालने से ज़्यादा अच्छा होता है। और एक प्लेट में निकालते हुए हम इसे हल्का ठंडा होने देंगे, बहुत ज़्यादा गर्म गर्म नहीं पीसना है। ये देख सकते हैं मसाला हमारा ठंडा हो चुका है, बस हल्का सा गर्म है, इतना ही ज़रूरी है पीसना, बहुत ज़्यादा ठंडा करके भी नहीं पीसना है। तो अब हमारा इसे मिक्सी के जार में ऐड करते हुए अच्छा सा पाउडर बना लेंगे। इसे बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाए, हल्का सा ये दरदरा ही अच्छा लगता है, आप बिल्कुल फाइन नहीं बनाएं। बस रेडी है हमारा गरम मसाला। आप इसे बिल्कुल टाइट जार में बंद करके रखें तो ये तीन से चार महीने तक आराम से स्टोर होके रहेगा। तो ये थी मेरे आज के स्ट्रॉन्ग गरम मसाले की रेसिपी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you so much.